Hey guys, my name is Anuj Kumar Sharma and welcome to Apni Kaksha. और आज हम बात करने वाले हैं final keyword के बारे में। तो final keyword यार क्या करता है, आपके सिस्टम में रिस्ट्रिक्शन ला देता है, ठीक है। जैसे आपको लग रहा होगा फाइनल मतलब अब बस ये फाइनल हो चुका है, ठीक है, ये चीज़ अब फाइनल हो चुकी है, अब ये चीज़ चेंज नहीं होगी, ठीक है। ये वेरिएबल जो मैंने डिफाइन किया है अब ये इसके बाद चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो वही काम करता है final keyword, आपके सिस्टम में रिस्ट्रिक्शन आया था। जैसे हमने एक बार स्टैटिक कीवर्ड पढ़ा था ना, स्टैटिक कीवर्ड आपका मेथड्स के आगे लग सकता है, क्लासेस के आगे लग सकता है, वेरिएबल्स के आगे लग सकता है। वैसे final keyword भी आपका क्लासेस, मेथड्स और वेरिएबल्स के आगे लग सकता है, ठीक है। और इनके अलग अलग काम होते हैं, ठीक है। वेरिएबल के आगे लगाओ तो अलग काम करता है, क्लासेस के आगे लगाओ तो अलग काम करता है, वो सब आज जानेंगे, ठीक है, final keyword के बारे में पूरा का पूरा। तो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है एट टाइम्स, बट आज उसको सिंप्लीफाई करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो final keyword यार सुन के ही लग रहा है कि मतलब अब ये चीज़ फाइनल हो चुकी है, तो मतलब अगर आपने वेरिएबल के नाम के आगे फाइनल लगा दिया तो उसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपने बोल दिया कि कोई वेरिएबल फाइनल हो चुका है तो अब इसका मतलब अब ये वेरिएबल की वैल्यू चेंज नहीं होगी कभी भी, ठीक है। एक बार जब आपने ये वैल्यू डिफाइन कर दी अब ये वैल्यू कभी चेंज नहीं होगी, ठीक है। और अगर एक क्लास के आगे आप लगाते हो तो क्लास अगर कोई फाइनल कर दिया आपने तो इसका मतलब अब इस क्लास के कोई चिल्ड्रन नहीं बनेंगे, ठीक है। तो सपोज करो ऊपर से कुछ चलते आ रही है हायरार्की, ठीक है, ऑब्जेक्ट क्लास से लेकर कुछ चलती आ रही है हायरार्की, फिर नीचे आप नीचे वाली क्लास को आपने बोल दिया कि अब बस फाइनल, ये लास्ट क्लास थी, तो इसका मतलब फाइनल लगाते ही अब इसके चिल्ड्रन नहीं बनेंगे, ठीक है। ये आपको मैं याद कराने के लिए कह रहा हूँ कि आपने अगर क्लास को फाइनल कह दिया तो अब उसके चिल्ड्रन नहीं बना सकते आप, ठीक है। तो फाइनल क्लास के आप चिल्ड्रन नहीं बना सकते, आप उसको बेसिकली एक्सटेंड नहीं कर सकते। एक मेथड को आप कैसे चेंज करोगे, मेथड को चेंज करते हो जब आप उसे ओवरराइड कर देते हो ना, मेथड के बिहेवियर को चेंज कर देते हो, तो फाइनल मेथड क्या करता है, अगर आप मेथड के आगे फाइनल लगाते हो तो अब वो उसे ओवरराइड नहीं कर सकते आप उसे, ठीक है। अब जो मेथड आपने बनाया जिसको आपने फाइनल कर दिया उसको आप ओवरराइड नहीं कर सकते। तो बेसिकली रिस्ट्रिक्शंस लाने के लिए सिस्टम के अंदर कि बस अब अब इससे ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, वहां पे आपका final keyword यूज होता है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ लिखा हुआ है the final keyword, you can assign final keywords to variables, classes and methods, a final variable can not be changed, ठीक है। अगर किसी वेरिएबल को आपने फाइनल बोल दिया तो आप वो चेंज नहीं हो सकता, उसकी वैल्यू हमेशा हमेशा के लिए वो पत्थर की लकीर हो गई है, वो चेंज नहीं होगी। अब final method can not be overridden, final method को आप ओवरराइड नहीं कर सकते। अब final class can not be extended, ठीक है। तो एक एक करके सबको देख लेते हैं कि ऐसा कैसे हो रहा है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं वेरिएबल के साथ। तो फाइनल वेरिएबल लिखा, a final variable can only be initialized once. तो अगर हम यहाँ पे आए इक्लिप्स के अंदर, तो मैंने क्या किया हुआ है, एक final keyword का पैकेज बनाया हुआ है, उसके अंदर एक मेरी मेन क्लास है, ठीक है। तो इस मेन क्लास के अंदर let's say मैंने कुछ बनाया, string name equals to Anuj. अब मैं जब इस नेम को कुछ और असाइन करता हूँ, let's say Kumar, तो क्या हो रहा है, तो एक अनुज बना था यहाँ पे, ठीक है, ये स्ट्रिंग था और एक नेम था, है ना, और इस नेम की वैल्यू ये असाइंड थी कि नेम की वैल्यू अनुज आएगी। अब मैं जब इसे फाइनल कर दूंगा तो अब इसके अंदर जो वैल्यू है ना वो चेंज नहीं हो सकती, ठीक है, ये अनुज की वैल्यू चेंज नहीं हो सकती। अगर मैंने बोल दिया कि फाइनल, तो बस अब ये फाइनल हो चुका है, ठीक है, ये अनुज फाइनल हो चुका है। तो अभी तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कुमार भी कर पा रहा हूँ क्योंकि ये फाइनल नहीं है। तो मैंने क्या किया, एक अलग स्ट्रिंग बनाया बेसिकली, ठीक है, क्योंकि स्ट्रिंग तो आपके चेंज नहीं होते, इम्यूटेबल होते हैं। तो इस नेम, अब ये नेम इसको पॉइंट करने लग गया, ठीक है, अब कुमार को पॉइंट करने लग गया। ऐसे ही अगर आपके इंटीजर्स हैं, let's say int x equals to six, तो पहले एक्स था सिक्स को पास, अब फिर जब मैंने एक्स इक्वल टू सेवन कर दिया तो अब इस सिक्स की वैल्यू सेवन हो जाएगी। बेसिकली आपने इसकी वैल्यू चेंज कर दी है ना। लेकिन जैसे ही मैं इस नेम के आगे फाइनल लगाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, इस नेम के आगे फाइनल लगा दूंगा, ठीक है, फाइनल स्ट्रिंग। तो अब क्या हुआ, ये जो नेम है अब ये फाइनल हो चुका है और ये इनिशियलाइज हो चुका है एक बार, ठीक है, वहाँ लिखा था ना, अब final variable can only be initialised once. तो आपने इसे एक बार इनिशियलाइज कर दिया अनुज के साथ इस नेम को, तो अब आप दोबारा ये नहीं कर सकते, ठीक है, आप दोबारा इसकी वैल्यू चेंज नहीं कर सकते। और यहाँ पे एक एरर आ रहा है आपका, कंपाइल टाइम एरर, और यहाँ पे लिखा है the final local variable name can not be assigned, it must be blank and not using a compound assignment. चलो ये बताऊंगा ब्लैंक क्या हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे वही कह रहा है कि एक बार अगर आपने इसको फाइनल बोल दिया तो अब ये असाइन नहीं हो सकता, ठीक है, ये रीअसाइन नहीं हो सकता। इस एरर को हटाना है आपको तो इस इसको हटा दो यहाँ से, मतलब रीअसाइन मत करो। तो बेसिकली समझ में आएगा एक फाइनल वेरिएबल जो है वो एक बार असाइन हो सकता है सिर्फ। सेकंड पॉइंट है, we must initialize a final variable otherwise compiler will throw a compile time error. इसका मतलब क्या है कि आपने अगर एक वेरिएबल बनाया है और ये तो आपका खैर लोकल वेरिएबल है, है ना, ये जो नेम है आपका लोकल वेरिएबल है, लेकिन अगर आपने कोई वेरिएबल बनाया है क्लास के अंदर और उसे फाइनल बोल दिया आपने, तो उसको आपको इनिशियलाइज करना जरूरी है। अगर आप इनिशियलाइज नहीं करोगे तो कंपाइलर आपको एरर दे देगा। लेट्स से आपने कोई वेरिएबल बनाया, let's say string, let's say roll number, ठीक है। तो अगर आपने ये नॉर्मल वेरिएबल बनाया, आपने इसे इनिशियलाइज नहीं भी किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप एक फाइनल वेरिएबल बना रहे हो तो आपको उसे इनिशियलाइज करना ज़रूरी है यहाँ पे, वरना आपको एरर मिलेगा, कंपाइल टाइम एरर। लिखा है the blank field roll number may not have been initialised, है ना, कि ये जो ब्लैंक फील्ड है तो बेसिकली एक नॉन इनिशियलाइज्ड फाइनल वेरिएबल को ही हम ब्लैंक फील्ड बोलते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो ब्लैंक फील्ड है ये इनिशियलाइज नहीं हुआ है, तो अगर आप इसको इनिशियलाइज कर दोगे आ, तो रोल नंबर है ये, तो इसको स्ट्रिंग बनाना कुछ पॉइंट नहीं है, इसको इंट बना लेते हैं, तो इस इंट को कुछ रोल नंबर दे देते हैं, तो अब ये खुश है। तो बेसिकली अगर आप एक फाइनल वेरिएबल बना रहे हो क्लास के अंदर और उसको आप फाइनल डिक्लेयर कर रहे हो तो आप उसको इनिशियलाइज करना जरूरी है उसे, ठीक है। इनिशियलाइज नहीं करोगे तो आपको कंपाइल टाइम एरर मिलेगा। बट वो चीज़ लोकल वेरिएबल्स के लिए ट्रू नहीं है यार, तो इसका मतलब आप ये चीज़ कर सकते हो, मतलब ये फाइनल नेम स्ट्रिंग है क्योंकि ये लोकल है इसलिए चल जाएगा, ठीक है। लेकिन इसको यूज़ करने से पहले तो अभी भी इसको इनिशियलाइज कर ही लेना, वरना आपको ये वाला एरर मिलेगा। तो ये वेरिएबल आप यूज़ कर रहे हो यहाँ पर, लेकिन आपने इसे इनिशियलाइज नहीं किया है ना, तो आपको मिल रहा था local variable may not have been initialised.
तो यूज़ करने से पहले तो सारे के सारे वेरिएबल्स चाहे फाइनल हो या ना हो उसको इसको इनिशियलाइज करना कंपलसरी होता है। तो अगर मैं यहाँ से फाइनल हटा भी दूंगा तो भी ये वाला एरर अभी भी रहेगा। तो बेसिकली अगर कोई फाइनल वेरिएबल है क्लास के अंदर है, फंक्शंस के अंदर नहीं है, बेसिकली लोकल वेरिएबल नहीं है, तो उसको अगर फाइनल बना रहे हो तो आप उसको इनिशियलाइज भी करो। आगे मूव करते हैं। इसके बाद है it is a good practice to name all your final variables in all caps. तो पता चल जाता है अगर कोई ऑल कैप्स में लिखा हुआ है इसका मतलब ये फाइनल होगा, ठीक है, ये वेरिएबल फाइनल है, ये अब ये चेंज नहीं होगा। तो ये कन्वेंशन है कि अगर आप सारे के सारे जो लेटर्स हैं वेरिएबल के उनको ऑल कैप्स रखते हो तो दूसरे को देखने वाले को लगता है कि हाँ ये फाइनल है, ये चेंज नहीं होगा, तो इसे मुझे चेंज करने का ट्राई भी नहीं करना है। तो बेसिकली कैसा कन्वेंशन फॉलो करना है आपको, रोल और फिर अंडरस्कोर के साथ सेपरेट करना है इसे, हाँ ठीक है। तो दो वर्ड्स को आपको अंडरस्कोर के साथ सेपरेट करना है, तो ये देख के लगेगा हाँ ये फाइनल है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया, ये कन्वेंशन होता है बेसिकली आपको फॉलो करना चाहिए। अब final variable is called a blank final variable if it is not initialize by declaration. तो अगर आप जैसे आपने यहाँ पे ये किया, ये नेम आपने इनिशियलाइज नहीं किया डिक्लेयर करते टाइम, तो ये ब्लैंक वेरिएबल है, ठीक है, ये ब्लैंक वेरिएबल है और इसको आपको इनिशियलाइज कर देना चाहिए। सो let's say ये मेरी क्लास है, ठीक है, मैंने क्लास बनाई है स्टूडेंट क्लास java के अंदर। इन सबको हटाते हैं पहले यहाँ से। तो ये मेरी स्टूडेंट क्लास है, ये मेरी final keyword पैकेज के अंदर है और मैंने क्या किया, इसके अंदर एक रोल नंबर है फील्ड और एक नेम है, ठीक है। तो हर स्टूडेंट का एक रोल नंबर होता है, हर स्टूडेंट का एक नेम होता है। तो अगर मैं इनको फाइनल डिक्लेयर कर देता हूँ, ओके, तो let's say final int and final name, तो ये जो होते हैं ये हमारे हो जाते हैं ब्लैंक फाइनल वेरिएबल, ठीक है, ब्लैंक फाइनल वेरिएबल। इसका मतलब क्या है कि ये अभी ब्लैंक है, ठीक है, अब ये फाइनल है और ब्लैंक है, इनको अभी हमने इनिशियलाइज नहीं किया है और हमें अभी कंपाइल टाइम एरर आ रहा है कि these are not initialize, तो प्लीज इनिशियलाइज देम, ठीक। तो इनको इनिशियलाइज कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं, तो इनको इनिशियलाइज करने के काफ़ी जगहों पे है। तो बेसिकली आप जो स्टैटिक ब्लॉक बनाते हो वहाँ पे इनको इनिशियलाइज कर सकते हो, ठीक है। जो नॉर्मल आप ब्लॉक बना सक बनाते हो इनिशियलाइजर ब्लॉक, उनके अंदर आप इनको इनिशियलाइज कर सकते हो, या फिर आप इनको कंस्ट्रक्टर के अंदर इनिशियलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो खाली ब्लॉक होता है इसको इनिशियलाइजर ब्लॉक कहते हैं, ठीक है। और ये ऐसे वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करने के काम में आता है और आपका सबसे पहले रन होता है और ये अपने जो भी इसके अंदर कंटेंट है सबसे पहले उनको एग्जीक्यूट कर देता है। जैसे हमने स्टैटिक ब्लॉक पढ़ा था ना, उसी टाइप का है। और नेम को आप यहाँ पे इनिशियलाइज कर दो तो ये भी खुश है, ठीक है। Can not make a static reference to a non static, ठीक है। तो क्योंकि ये नॉन स्टैटिक है तो अगर आपको ये स्टैटिक बनाओगे तभी इसको रेफरेंस कर सकते हो यहाँ पर। तो let's say we are not making it static, ठीक है। सो, आपका ये नॉर्मल इनिशियलाइजर ब्लॉक हो गया, इसके अंदर आप इनिशियलाइज कर सकते हो। अगर आपका कोई स्टैटिक वेरिएबल है फाइनल तो उसको आप स्टैटिक ब्लॉक के अंदर इनिशियलाइज कर सकते हो, या फिर एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं उसके अंदर भी हम कर सकते हैं, ठीक है। तो पब्लिक स्टूडेंट And name equals to let's say Anuj, okay. तो यहाँ पर भी ये खुश है। तो बेसिकली ये आपका ब्लैंक वेरिएबल था, ब्लैंक फाइनल वेरिएबल, और आप इसको इनिशियलाइज कहाँ कहाँ पे कर सकते हो, एक नॉर्मल इनिशियलाइजर ब्लॉक के अंदर जो आपका सिंपल ये करली ब्रेसेस होते हैं ओपन एंड क्लोज, एक स्टैटिक इनिशियलाइजर ब्लॉक के अंदर जिसके अंदर सिर्फ स्टैटिक वेरिएबल्स को आप इनिशियलाइज कर सकते हो, या फिर एक कंस्ट्रक्टर के अंदर, ठीक है। इन सब जगहों पे आप इनिशियलाइज कर सकते हो। Okay, in case of reference final variable, अब अब आ जाता है रेफरेंस फाइनल वेरिएबल की। तो अभी तक हमने जितनी भी बात की थी ये सारे सारे आपके नॉर्मल वेरिएबल्स थे, है ना, ये इंट हो गया, स्ट्रिंग हो गया। अब बात कर लेते हैं रेफरेंस फाइनल वेरिएबल की, ठीक है। जब आप किसी ऑब्जेक्ट को रेफरेंस कर रहे हो, ठीक है, किसी ऑब्जेक्ट को रेफरेंस कर रहे हो, आप उनको भी फाइनल बना सकते हो। तो जब आप ऑब्जेक्ट को रेफरेंस कर रहे होते हो तो थोड़ा चेंज हो जाता है। अब ऑब्जेक्ट को रेफरेंस को तो आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, वो तो फाइनल हो चुका है, लेकिन जो ऑब्जेक्ट के अंदर वैल्यूज है ना वो चेंज हो सकती है, ठीक है। इंटरनल वैल्यूज ऑब्जेक्ट की चेंज हो सकती हैं, लेकिन वो पूरा का पूरा रेफरेंस आप किसी और ऑब्जेक्ट को असाइन नहीं कर सकते। समझ में आ रहा है? तो इसे ऐसे समझ लेते हैं जैसे कि सपोज ये नॉर्मल आपका स्टूडेंट क्लास है जिसके अंदर इंट और नेम है, ठीक है, और इससे ये हटा देते हैं यहाँ से, और मेन क्लास के अंदर एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं स्टूडेंट का, तो student object equals to new student, ठीक है। तो ये आपने स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना लिया, और आप अभी चाहो तो एक दूसरा स्टूडेंट भी बना सकते हो, student object two equals to new student, है ना। और आप जब मर्जी ये चाहो तो ये कर सकते हो, object equals to object two. तो अब क्या होगा, एक मेमोरी के अंदर अलग कहीं पे ऑब्जेक्ट बना था और कहीं पे ऑब्जेक्ट टू बना था, ठीक है, दोनों के दोनों स्टूडेंट क्लास के इंस्टेंसेस हैं। तो आपने क्या किया, ऑब्जेक्ट वन का रेफरेंस दे दिया ऑब्जेक्ट टू को। तो अब ऑब्जेक्ट वन का रेफरेंस गायब हो चुका है, ऑब्जेक्ट टू का रेफरेंस ऑब्जेक्ट टू के पास है और ऑब्जेक्ट वन के अंदर भी ऑब्जेक्ट टू का रेफरेंस है, ठीक है। लेकिन अगर आपने सपोज इसे फाइनल कर दिया, जब आपने इसे फाइनल कर दिया तो आप ये चीज़ नहीं कर सकते, ठीक है। और यहाँ पे आपको कंपाइलेशन एरर मिल जाएगा। बेसिकली वही वही चीज़ हो रहा है जो फाइनल करता है, आप एक वेरिएबल को आप रीअसाइन नहीं कर सकते। तो यहाँ लिखा था field local variable object can not be assign, ठीक है। एक बार आपने उसको इनिशियलाइज कर दिया, अब आप इसे असाइन नहीं कर सकते ऐसे। लेकिन जो ऑब्जेक्ट के अंदर जो वैल्यूज़ है ना उनको आप स्टिल चेंज कर सकते हो। तो आप ऑब्जेक्ट डॉट नेम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो कुछ भी, तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऑब्जेक्ट के अंदर क्या हो रहा है वो डिफाइन नहीं होगा, लेकिन ऑब्जेक्ट का रेफरेंस आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, वो फाइनल हो गया एक बार। तो फाइनल वेरिएबल्स के यार अंदर इतने ही कंसेप्ट होते हैं आपके। तो फाइनल वेरिएबल्स जब भी आप बना रहे होते हो तो उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं अलग अलग। तो वो सारे सारे केसेस मैंने यहाँ पे हैंडल करके आपको बता दिया कि फाइनल वेरिएबल्स अगर बनाते हो तो कहाँ पे चेंजेस हो सकते हैं, कहाँ पे चेंजेस नहीं होते, ठीक है, इनिशियलाइज कहाँ कहाँ पर हो सकते हैं आपके।
ब्लैंक, ये सब ब्लैंक वेरिएबल का होते हैं, तो ये सब फाइनल के साथ ही एसोसिएटेड होते हैं। फाइनल वेरिएबल्स जब final keyword जब पढ़ाया जाता है, फाइनल वेरिएबल्स जब बताया जाता है, तो ये सब चीज़ें नहीं बताई जाती हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें पता चलती है जब आप खुद कहीं पे एक्सप्लोर कर रहे होते हो। तो ये चीज़ें मैंने आपको फाइनल वेरिएबल बनाने के साथ साथ बेसिक्स में बता दिया ताकि आप समझ जाओ, ठीक है। क्योंकि अब क्वेश्चंस आपके पास आएंगे, क्वेश्चंस आपसे यही पूछे जाएंगे, आपसे नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा फाइनल वेरिएबल का, आपसे ये जो टेढ़े मेढ़े चीज़ें हैं यही पूछी जाएंगी, ठीक है। फाइनल वेरिएबल के बारे में सिंपल कोई नहीं पूछता, तो अब आप ये सब चीज़ें हैंडल कर लोगे ईजिली, ठीक है। आगे मूव करते हैं। अब आपका आता है फाइनल मेथड्स। तो फाइनल मेथड्स यार आपको मैंने बता दिया, फाइनल मेथड्स जब आप एक बार बना लेते हो तो उसको आप फिर ओवरराइड नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपने ये बनाई स्टूडेंट क्लास, इसके अंदर आपने कुछ बनाया method, let's say public void get description, ठीक है। आपने ये मेथड बनाया और आप इसके अंदर कुछ कर दोगे कि the student name is name, ठीक है। तो स्टूडेंट का नेम ये है, ये गेट डिस्क्रिप्शन आपका फंक्शन है, और let's say मेरी मेन क्लास जो है वो एक्सटेंड कर रही है स्टूडेंट क्लास को, ठीक है। कुछ पॉइंट बनता नहीं है लेकिन final keyword समझने के लिए कर लेते हैं। तो ये मेरी मेन क्लास है, इसने स्टूडेंट क्लास को एक्सटेंड कर लिया। तो अब अगर मैं मेन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो due to inheritance main class का मैंने ऑब्जेक्ट बनाया न्यू मेन क्लास, तो due to inheritance I can access object dot get description, right. ये एक्सेस मैं कर सकता हूँ, जबकि मैंने मेन क्लास में नहीं बनाया, लेकिन क्योंकि वो एक्सटेंड कर रहा है तो उसकी प्रॉपर्टीज मुझे मिल जाएंगी, ठीक है। और अगर इसको मैं रन करने का ट्राई करूंगा यहाँ पे तो ये रन भी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। The student name is null because हमने नेम उसका डिफाइन नहीं किया तो उसका नेम जो है नल है। तो ये ये वाली लाइन कॉल हो रही है जो स्टूडेंट के अंदर है। Now let's say मैं इसको ओवरराइड करता हूँ, ठीक है। अपने मेन क्लास के अंदर मैं इस गेट डिस्क्रिप्शन वाले फंक्शन को ओवरराइड कर देता हूँ। तो पब्लिक वॉइड गेट डिस्क्रिप्शन, ठीक है, और यहाँ पे मैंने लिख दिया इनसाइड मेन क्लास, ठीक है। अब इसे रन करेंगे तो क्या होगा, तो अब ये अपना वाला जो ओवररिडन फंक्शन है वो कॉल कर रहा है, ठीक है। अब इसने ये रन कर दिया, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि एक जो फंक्शन है अब ये ओवरराइड ना हो सके, ठीक है, अब इसकी जो बिहेवियर है अब ये चेंज ना हो सके, ठीक है, अब ये इसका जो बिहेवियर था अब ये फाइनल हो चुका है, तो उस केस में हम उस मेथड को फाइनल कर सकते हैं। तो मैं बोल दूंगा पब्लिक फाइनल कि अब ये जो गेट डिस्क्रिप्शन वाला फंक्शन है ये फाइनल हो चुका है, तो अब इसको इसकी जो चिल्ड्रन है वो इसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, इसको ओवरराइड नहीं कर सकते। तो अब आप इसे अगर ओवरराइड करने का ट्राई करोगे तो आपको यहाँ पे देख लो कंपाइल टाइम एरर आ रहा है और यहाँ पे लिखा है can not override the final method from student, ठीक है, can not override the final method from student. तो आप अब ये नहीं कर सकते।
तो बेसिकली आप अब इसके बिहेवियर को चेंज नहीं कर सकते, आपका एक कंपाइल टाइम एरर आ गया, ये रन नहीं होगा, ठीक है। तो फाइनल जो मेथड्स होते हैं उनको बेसिकली आप ओवरराइड नहीं कर सकते, उनकी जो एक बार आपने बिहेवियर डिफाइन कर दिया अब वो बिहेवियर फाइनल हो चुका है, वो चेंज नहीं होगा। ओके, मूव करते हैं फाइनल क्लास की तरफ। तो आप, अगर आपने एक क्लास को फाइनल बना दिया तो उसको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते एक बार, ठीक है। तो बेसिकली अब वो फाइनल क्लास वहीं तक थी, उसकी आप चिल्ड्रन नहीं बना सकते आप। तो सबसे पहले तो इसको हटा देते हैं यार, ये जो एरर आ रहा है आपका, ठीक है, इसको ओवरराइड नहीं कर रहे हम। नाउ लेट्स से मैंने ये जो क्लास है इसको मैंने फाइनल बना दिया, ठीक है, पब्लिक फाइनल क्लास स्टूडेंट। तो इसका मतलब क्या है, अब ये जो स्टूडेंट क्लास है इसको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते। तो आप यहाँ पे अगर ट्राई करोगे एक्सटेंड स्टूडेंट तो ये आपको कंपाइल टाइम एरर दे देगा, और यहाँ पे एरर क्या आ रहा है, the type main class can not sub class the final class student, ठीक है। तो फाइनल क्लास को आप सब क्लास अब नहीं कर सकते। तो ये आप अगर लिखोगे तो आपको कंपाइल टाइम एरर मिलेगा। तो बेसिकली ये भी नहीं कर सकते आप। तो ये आपका final keyword था यार, और final keyword का आपको समझ में आ गया वो करता क्या है। final keyword बेसिकली आपकी रिस्ट्रिक्शन को, आपकी आ, आपको रिस्ट्रिक्ट कर देता है, ठीक है, आपके एक्शंस को रिस्ट्रिक्ट कर देता है। और काफ़ी हेल्पफुल होता है जब आप आ, एक सिक्योर प्रोग्राम बना रहे होते हो, जब आप चाहते हो कि कम से कम आ, आ, वो एक्सेस हो बाहर वाली क्लासेस को, और आ, एक जगह पर रिस्ट्रिक्ट हो जाए आपका प्रोग्राम, आपके अंदर कुछ बैकडोर्स ना आए, आपके प्रोग्राम के अंदर कहीं कोड के अंदर कोई बैकडोर ना छोड़ दो आप, तो उस जगह पे आपको फाइनल रखनी होती है चीज़ें कि अब बस इसके आगे चेंज नहीं होगी कोई भी चीज़, तो वहाँ पे यूज़ होता है final keyword, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इंटरव्यू रिलेटेड जो भी क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बता ही दिया, यही सब पूछे जाते हैं बेसिकली, इसमें और कुछ क्वेश्चन बनते नहीं है, ठीक है। तो अगली वीडियो में पढ़ेंगे इंटरफेसेस, तब तक के लिए चलते हैं, see have a good day, bye.